हेलो एवरीवन, आदाब, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम एकेडमी पर। एग्ज़ाम एकेडमी आप सभी तक भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए पीएचडी से संबंधित जो भी नोटिफिकेशन निकल कर आता है उसका इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक समय समय पर पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। तो, तो आज हम पीएचडी से ही संबंधित नोट अपडेट्स के ऊपर बात करेंगे। तो जो लोग चैनल पर नए हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का जो भी इन्फॉर्मेशन आता है उसका इन्फॉर्मेशन आप लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से मिलता रहे। आज हम काशी हिंदू विश्वविद्यालय, जिसे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय या बीएचयू के नाम से जाना जाता है, इसकी तरफ से आए हुए अपडेट्स के ऊपर बात करेंगे। यहाँ पर जो पिछला जो एग्ज़ाम हुआ था पीएचडी का, जिसमें रेट और एग्जेम्प्टेड रेट के जो कैंडिडेट हैं जिन्होंने अपना एग्ज़ाम दिया हुआ था, उनका जो साक्षात्कार है या और जो सत्यापन का पोर्टल है वो यहाँ पर ऑन कर दिया गया है। तो जो इंटरव्यू का प्रोसेस है वो वो स्टार्ट कर दिया गया है। हालांकि किसी भी तरीके का यहाँ पर नोटिफिकेशन मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन आप जब इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे और BHU PhD 2023-2024 के जो ऑप्शन में आप लोगों को आना होगा, जहां पर संशोधित BHU PhD सूचना बुलेटिन से संबंधित इंफॉर्मेशन मेंशन किया गया है। यहाँ पर आप लोगों को कुछ लिंक्स देखने को मिल जाएंगे, जिसमें RTE 2023, जिसे रिसर्च एलिजिबिलिटी टेस्ट के नाम से जाना जाता है, और इसका प्रवेश आवेदन करने के लिए यहाँ पर आप लोग क्लिक कर सकते हैं। वहीं RET छूट यानी कि एग्जेम्प्टेड कैंडिडेट जो हैं RET के, वो आवेदन करने के लिए दूसरे लिंक पर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर साक्षात्कार और सत्यापन से संबंधित रीट जुलाई 2023 से संबंधित आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। जैसे अगर आप लोगों को साक्षात्कार और सत्यापन करना है तो आप इस पर क्लिक कर लें। उसके बाद आप लोगों के सामने इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, जिसमें आप लोगों को अपना इंटरव्यू वेरिफिकेशन करना होगा। यहाँ आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन करने के लिए आप लोगों से BHU registration number मांगा गया है। तो जो आप फॉर्म फिलअप किए होंगे उस पर आप लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आप लोगों को यहाँ पर मेंशन कर देना है। यहाँ पर रेट जुलाई 2023 लिखा गया है, तो यहाँ लिखा गया है तो आप सभी को पता है कि बीएचयू जो है दो तरीके का पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम कराता है। एक तो रेट का एग्ज़ाम होता है और दूसरा जो होता है वो एग्जेम्प्टेड होता है, जिसमें रेट के जो कैंडिडेट होते हैं उनको जो एंट्रेंस होता है पीएचडी का वो देना ज़रूरी होता है, और जो एग्जेम्प्टेड रेट होते हैं उनको एंट्रेंस एग्ज़ाम तो नहीं देना होता, लेकिन जो इंटरव्यू है उसमें उन लोगों को पार्टिसिपेट करना ज़रूरी होता है, उन्हें एंट्रेंस एग्ज़ाम में एग्जेम्प्टेड कर दिया जाता है। तो कौन से कैंडिडेट होते हैं जिनको entrance exam नहीं देना होता है, उसके लिए यहाँ पर आप लोगों को नेट या फिर जेआरएफ क्वालिफाई होना ज़रूरी है, तो आप एग्जेम्प्टेड वाले ऑप्शन में अप्लाई कर सकते हैं। तो और जो लोग मास्टर्स के बाद अपनी पीएचडी स्टार्ट करना चाहते हैं और पीएचडी के लिए आवेदन करते हैं, वो रेट वाले ऑप्शन से अपना फॉर्म फिलअप करते हैं। तो आप अगर कभी तो अगर आप लोगों ने अभी तक यहाँ से पीएचडी का फॉर्म अप्लाई नहीं किया है और भविष्य में कभी भी आप लोगों को पीएचडी से संबंधित आवेदन करना हो, तो आप लोगों को जो कन्फ्यूज़न होता है रेट और एग्जेम्प्टेड रेट में, तो उसको उस कन्फ्यूज़न को आप इस वीडियो के माध्यम से दूर कर सकते हैं। तो आप लोगों को कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो रेट का एग्ज़ाम होता है आप लोगों को समझ लेना है कि उसमें आप लोगों का आप लोगों का नेट या जेआरएफ ज़रूरी नहीं होता, लेकिन जो एग्जेम्प्टेड जो पोस्ट होते हैं, एग्जेम्प्टेड रेट जो होता है, उसमें आप लोगों के पास उसमें अप्लाई करने के लिए आप लोगों के पास नेट और जेआरएफ का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, तो ही आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो जो कैंडिडेट पिछला एग्जामिनेशन दिए हुए थे रेट का और जिन्होंने फॉर्म फिलअप किया हुआ था, वो साक्षात्कार और सत्यापन कर सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर लिंक मेंशन है। तो इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके का और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.